यह जर्मन मेट फ्लाइंग बोट दी ओ एक्स दिखने में किसी एरक्राफ्ट और शिप के कॉम्बिनेशन वाली इस फ्लाइंग बोट को जर्मन कंपनी डोर्नियर के द्वारा 1929 में बनाया गया था उस टाइम में यह सबसे बड़ी और हेवी फ्लाइंग बोट थी इस टाइब की फ्लाइंग बोट को इसलिए बनाया गया था क्योंकि उस टाइम में यूरोप और अमेरिका की बीच में ट्रैवल करने के लिए ज्यादा फास्ट ओप्शन्स अवेलेबल नहीं थे इसके अलावा बहुत सारी सीटीज में एरपोर्ट ही नहीं थे जिन पर एरक्राफ्ट को लेंड कराया जा सके वहीं इस तरह की फ्लाइंग बोट को समुद्र में और यहां तक की छोटी लेक्स में भी लेंड कराया जा सकता था जो की काफी कन्मिनियन था इस फ्लाइंग बोट की मैकसिमम स्पीड केवल 240 किलोमेटर पर आवर की थी और यह सर्फेस से केवल 3 किलोमेटर उपर तक ही उड़ सकती थी इस तरह की केवल 3 फ्लाइंग शिप्स को बनाया गया था इसने अपनी आकरी फ्लाइट 1939 में ली